आप सभी को नमस्कार। 4 FEBRUARY 2023 के currentaffairs आज हम पढ़ेंगे। पहला क्वेश्चन है हमारे पास, श्रीलंका की एक कंपनी है मेलिबन जो बिस्कुट बनाती है। भारत में इस बिस्कुट को कौन सी कंपनी लेकर आने वाली है? तो इस कंपनी का नाम है रिलायंस। रिलायंस ग्रुप श्रीलंका के मेलिबन बिस्कुट को भारत में लेकर आएगा। जानते हैं श्रीलंका के बारे में। श्रीलंका का ऑफिशियल नेम है Democratic Socialist Republic of Sri Lanka. इसको पहले सिलोन के नाम से जाना जाता था। इसकी अगर आपसे लेजिस्लेटिव कैपिटल पूछी जाएगी तो वो है श्री जयवर्धने कोट्टे, लेकिन एग्जीक्यूटिव और जो जुडिशियल कैपिटल है वो है कोलंबो। इनके प्रेसिडेंट का नाम है रेनिल विक्रमसिंघे और प्राइम मिनिस्टर का नाम है दिनेश गुणवर्धन। 4 FEBRUARY 1948 को अंग्रेजों से इनको आज़ादी मिलती है और यह देश रिपब्लिक बनता है 22 मई 1972 को। उसके बाद 1983 से लेकर साल 2009 तक लिट्टे के साथ वहाँ की सरकार का गृह युद्ध चलता है। अगला question, forty six international Kolkata book fair को इनॉग्रेट करा है वहाँ की चीफ मिनिस्टर श्रीमती ममता बनर्जी ने। वहीं बात करते हैं वहाँ के गवर्नर की, तो उनका नाम है सी वी आनंद बोस। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, यूएई के शेख मोहम्मद अल मकतूम, इन्होंने एक जगह है जिसका नाम है अल मिनात, इसका नाम चेंज कर दिया है और इसका नाम अब किससे जाना जाएगा? तो इसको जाना जाएगा अब हिंद सिटी के नाम से। अगर आपको यूएई के बारे में पढ़ना है कि यूएई क्या है, कैसे है, तो पीडीएफ के अंदर आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे और आपको यूएई के बारे में सब कुछ पता चल जाएगा महज 5 मिनट के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन, समक्का सरलम्मा जतरा एक फेस्टिवल है, एक हिंदू ट्राइबल फेस्टिवल है, ये किस राज्य में मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है तेलंगाना के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने हर गांव हरियाली इनिशिएटिव चालू करा है? 90 लाख इसके अंदर प्लांट्स को लगाया जाएगा शुरुआती दौर में, तो यह राज्य है जम्मू और कश्मीर। तो जम्मू कश्मीर की सरकार ने ये निर्णय लिया है और इसकी इनिशिएटिव का नाम है हर गांव हरियाली। अगला क्वेश्चन है ग्राम रेड, जिन्होंने अभी रेजिग्नेशन दे दिया है, भारतीय पुरुष हॉकी के ये मेन कोच थे, लेकिन जो हॉकी का वर्ल्ड कप हुआ जिसको जर्मनी ने जीत लिया, और भारत इसमें नौवें पायदान पे रहा था। बहुत ही ख़राब प्रदर्शन दिखाया भारत की टीम ने। उनके कोच ने रिज़ाइन कर दिया है। तो हमसे पूछ रहे हैं कि वह किस कंट्री से आते थे, तो ग्राम रेड आते थे ऑस्ट्रेलिया से। और अब दो व्यक्ति जो इस दौड़ में है, जो बनने जाएंगे शायद भारत के हॉकी कोच के, भारत के हॉकी के कोच, एक है अर्जेंटीना के मैक्स कैल्डास और एक है डचमैन सिगफर्ड अल्कमैन। तो इन दोनों में से कोई व्यक्ति शायद भारतीय हॉकी कोच का पद संभालेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश ने डिसाइड करा है कि वह अपने जो नोट्स हैं उससे ब्रिटेन की रानी की फ़ोटो को हटा देंगे? तो यह देश है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया की सरकार ने अब पाँच रुपये का नया नोट वहाँ पे, उसको बिल कहते हैं, वहाँ पर उसको प्रिंट करने जा रहे हैं, जहाँ पर उन्होंने डिसाइड करा है कि वह रानी की तस्वीर नहीं लगाएंगे। और बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री की, तो इनका नाम है एंथोनी एल्बनीज। भारत ने अभी किसको इंटरनेशनल सोलर अलायंस के अंदर जोड़ा है अपने साथ? तो उस देश का नाम है कॉन्गो। याद रखिएगा, इंटरनेशनल सोलर अलायंस इंडिया और फ्रांस ने एक इनिशिएटिव था उनका, उन्होंने बनाया था और इसका हेडक्वार्टर गुरुग्राम में मिलेगा आपको भारत के अंदर। और यहाँ पर कॉन्गो की जो कैपिटल है उसका नाम है Kinshasa. Dash to be the theme country at 2025 Madrid International Book Fair. तो भारत को इस बारी थीम कंट्री बनाया गया है। और जो अभी आपने क्वेश्चन पढ़ा था कि फोर्टी सिक्स जो बुक फेयर है कोलकाता, उसके अंदर जो थीम कंट्री है वो थी आपकी स्पेन। गुजरात मैरीटाइम क्लस्टर के पहले सीईओ कौन बने हैं? तो इनका नाम है माधवेंद्र सिंह जी। ये बने हैं first CEO Gujarat maritime cluster के। भारत की पहली हाइड्रोजन ट्रेन दिसंबर कौन से साल तक भारत में आ जाएगी? ये भारत के रेलवे मिनिस्टर ने बताया है। यह साल होगा 2023। अश्विनी वैष्णव जी ने बताया कि 2023 के दिसंबर तक भारत के अंदर पहली हाइड्रोजन ट्रेन आ जाएगी और पहले ये ट्रेन चलेगी कलकत्ता से शिमला के बीच में, कलका से कालका से शिमला के बीच में। प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी ने अभी इकतीसवां foundation day national commission for women का अभी प्रोग्राम स्टार्ट किया था नई दिल्ली के अंदर। इसकी थीम क्या है? तो इसकी थीम थी सशक्त नारी सशक्त भारत। तो ये इसकी थीम थी और नई दिल्ली में इसको अभी किया गया था। एनसीडब्ल्यू जो जिस मिनिस्ट्री के अंदर आता है उस मिनिस्ट्री है union minister for women and child development, जिसकी मिनिस्टर है स्मृति जुबेन ईरानी जी। यूनिलीवर ने अपॉइंट करा है किसको अपना नया सीईओ? तो यूनिलीवर ने करा है हैंस कैमर को। और यूनिलीवर के बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं जो आप देख रहे होंगे अपनी स्क्रीन पे, डफ, क्लोजअप, रिन, ये सब इनके प्रोडक्ट्स हैं। ये एक इंग्लैंड की कंपनी है जो साल उन्नीस सौ उनतीस में बनाई गई थी। धन्यवाद।